नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों यूजीसी जेआरएफ 2021 हिंदी की अगर हम बात करें तो इससे पहले हमने संपूर्ण जो स्ट्रेटजी है, रणनीति क्या रहने वाली है, इसके बारे में हमने बात कर ली थी। और इसके साथ ही साथ कौन सी ऐसी महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं जो ugc net JRF की परीक्षा को उत्तीर्ण करने के लिए उपयोगी हैं, तो इन दोनों चीज़ों के बारे में हमने दोस्तों इससे पहले वाली अपनी जो लेक्चर थे उनमें अच्छे तरीके से discuss कर लिया है। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप एक बार उन्हें देख सकते हैं, जहां से हमारा पूरा आपको पता चल पड़ेगा कि किस तरीके से हम जेआरएफ की परीक्षा को उत्तीर्ण कर सकते हैं और कौन-कौन सी पुस्तकें हैं ये भी आप जान जाएंगे। तो आज हम पढ़ेंगे देखिए सूफी प्रेमाख्यानक काव्यकृतियाँ, और इसके अंतर्गत इससे पहले की जो चीज़ें हैं देखिए वो हमने अपने प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं वहाँ पर discuss कर ली थी, क्योंकि हमारा जो ये कोर्स है ये पहले से ही शुरू हो चुका था और इनमें से हमने पहला यूनिट अपना कंप्लीट कर लिया है और दूसरा यूनिट भी हमने लगभग यहाँ तक कंप्लीट कर लिया है। अगर आप चाहते हैं कि आप तक वो लेक्चर भी पहुँचे तो आप हमारी प्लेलिस्ट जो बनी है इकाई एक, इकाई दो और इसके साथ ही साथ उपन्यास से रिलेटेड भी हमने बहुत सारे अपने लेक्चर्स तैयार कर लिए हैं, तो आप उन्हें भी चेक कर सकते हैं। और देखिए आज हम पढ़ेंगे सूफी प्रेमाख्यानक काव्यकृतियाँ और इसके अंतर्गत हमने चार जो प्रारंभिक हैं, असायत की हंसावली, ठीक है, मृगावती और पद्मावत, ये जो चीज़ें हैं ये हमने पहले कर ली हैं। आज हम पढ़ेंगे इसमें मधुमालती, Chitravali और ज्ञानदीप, इंद्रावती, अनुराग बांसुरी इत्यादि जो भी सूफी प्रेमाख्यानक काव्यकृतियाँ बची हुई हैं वो हम आज के इस लेक्चर में देखेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। अगर हम बात करें मधुमालती की तो इसका जो रचना वर्ष है देखिए वो है 1545, है ना, और सूफी प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा के अंतर्गत ये आती है। और इसके अलावा अगर हम बात करें आचार्य जो रामचंद्र शुक्ल जी हैं वो जो मधुमालती का जो रचना वर्ष है देखिए ये मानते हैं कि ये पद्मावत से पहले की रचना है। हालांकि यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये भी है क्योंकि जो मलिक मोहम्मद जायसी हैं वो भी इससे पहले क्या मानते हैं, अपनी रचना से पहले ही मधुमालती को मानते हैं। शुक्ल जी कहते हैं कि जायसी के पहले चार काव्यों का उल्लेख हो गया है। ये कौन कौन से हैं देखिए, मुग्धावती, मृगावती, मधुमालती और प्रेमावती। तो इन चार ग्रंथों का जिक्र वो करते हैं किससे पहले, जो आपके जायसी हैं उनके, उनसे पहले, ठीक है। और साथ ही साथ जायसी भी मानते हैं कि जो मधुमालती है, जो मंजन की कृति है, ये क्या है, ये उससे पहले की रचना है। लेकिन जो रामपुर के राजकीय पुस्तकालय में जो है मधुमालती की एक पांडुलिपि सुरक्षित है, उसके आधार पर इसका जो रचना काल क्या माना जाता है, 1545 ठहरता है। तो देखिए ये वाली बात कौन मानते हैं, ये मानते हैं डॉक्टर बच्चन सिंह हिंदी साहित्य का का जो दूसरा इतिहास, उनका इतिहास ग्रंथ है, उसमें उन्होंने इस बात को कहा है कि जो रामपुर के राजकीय पुस्तकालय में मधुमालती की जो एक पांडुलिपि सुरक्षित है। देखिए पांडुलिपि मतलब जो हस्तलिखित इसकी प्रति है वो कहाँ पर है, रामपुर के राजकीय पुस्तकालय में। उसी के आधार पर माना जाता है कि इसका जो रचना वर्ष है वो 1545 ठहरता है। तो कई बार यहाँ से परीक्षा में इस तरीके से ही प्रश्न पूछा जाता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार इनको क्रम वाइज रखने को कहा जाता है जितनी भी आपकी सूफी प्रेमाख्यानक काव्यकृतियाँ हैं। तो वहाँ पर हमने क्या करना है, वहाँ पर पद्मावत से पहले ही मधुमालती आ जाएगा। हालांकि निश्चित इन्होंने इसकी जो डेट है वो नहीं बताई है, ठीक है। अब है देखिए इसका नायक और नायिका के बारे में कई बार पूछ लिया जाता है कि मधुमालती का जो नायक है देखिए ये मनोहर है, और जबकि इसकी नायिका का नाम क्या है, मधुमालती है। तो देखिए यहाँ पर भी जो प्रमुख बात हमें देखने को आती है कि इस जो भी प्रेमाख्यानक काव्य हैं, देखिए अधिकतर प्रेमाख्यानक काव्यों की जो शीर्षक हैं या उनके जो नाम हैं वो किस पर रखे गए हैं, वो रखे गए हैं जो भी नायिका हैं, उनके आधार पर ही इसका नामकरण माना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मधुमालती मंझन की कृति है और ये और इसके जो नायक हैं वो मनोहर है, नायिका मधुमालती है, ठीक है ना। नेक्स्ट से देखिए अर्धकथानक। तो अर्धकथानक किसके, देखिए बनारसी दास की, है ना। तो बनारसी दास में ने इनकी जो ये आत्मकथा है ये प्रथम आत्मकथा मानी जाती है, और इसकी जो भाषा क्या है देखिए वो है ब्रज भाषा, और इसका रचना वर्ष क्या है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। जो अर्धकथानक में बनारसी दास जी ने क्या कहा है देखिए, मधुमालती की पोथी का उल्लेख इन्होंने उसमें किया है, है ना। तो मधुमालती का जिक्र कहाँ पर होता है, अर्धकथानक में। तो हो सकता है परीक्षा में इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए तो आपने इसको भी याद कर लेना है। नेक्स्ट देखिए मधुमालती की कहानी के आधार पर गुलशन इश्क नामक एक प्रेमाख्यानक लिखा गया है। तो ये वाली पंक्ति भी बहुत महत्वपूर्ण है कि इसी की कहानी के आधार पर देखिए गुलशन इश्क नामक एक प्रेमाख्यानक लिखा गया है, और ये किसके द्वारा लिखा गया था, ये लिखा गया था देखिए दक्षिण के सूफी कवि नुसरती द्वारा। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि गुलशन इश्क नामक प्रेमाख्यानक किसके द्वारा लिखा गया है, तो वो है आपका सूफी कवि नुसरती, ठीक है। तो ये भी कुछ एक चीज़ें हैं जो मधुमालती से रिलेटेड पूछी जा सकती हैं, है ना। तो इनके बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी रखना ज़रूरी है। नेक्स्ट है देखिए अगला पॉइंट कि मनोहर और मालती के अलावा इसमें प्रेमा और ताराचंद की प्रेम कथा भी चलती है। तो प्रेमा और जो आपका ताराचंद है उसकी प्रेम कथा भी इन दोनों की कथाओं के साथ साथ चलती रहती है। पांच चौपाई के बाद एक दोहा देने की परंपरा में मधुमालती भी शामिल है। तो देखिए जो भी हमारे सूफी प्रेमाख्यानक कवि हैं जो प्रारंभिक हैं कुछ, है ना, वो क्या करते हैं, पांच चौपाई के बाद एक दोहा देने की परंपरा रखते हैं और इसमें आपकी मधुमालती कृति भी शामिल होती है। अगर हम जायसी की बात करें तो जायसी ने क्या किया है कि सात दोहों के बाद उन्होंने क्या रखा है, चौपाई, सॉरी सॉरी सात चौपाई के बाद दोहा रखने की परंपरा उनमें है। लेकिन यहाँ पर क्या है, देखिए यहाँ पर पांच चौपाई के बाद एक दोहा देने की परंपरा है। तो ये परंपरा इनके अलावा और किन किन रचनाओं में हमें मिलती है, देखिए वो है आपकी मृगावती, इंद्रावती और सत्यवती कथा। तो इन रचनाओं में भी क्या है, पांच चौपाई बाद एक दोहा रखा जाता है। तो ये चीज़ें बहुत छोटी छोटी हैं और बारीक चीज़ें हैं, कई बार परीक्षा में इस तरीके से पूछा जाता है, तो ये हमें सारी चीज़ें इसकी मालूम होनी चाहिए। तो ये थी कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें जो मंझनकृत मधुमालती में थी। इसका रचना वर्ष क्या है, इसका नायक क्या है, इसकी नायिका क्या है, इनके बारे में प्रश्न पूछे जाने की संभावना रहती है। और साथ ही साथ कहाँ कहाँ पर इसका जिक्र हुआ है, बनारसी दास चतुर्वेदी का जो अर्धकथानक है उसमें हुआ है, ठीक है। और इसके आधार पर कौन सी अन्य जो सूफी प्रेमाख्यानक लिखी गई है वो है आपका देखिए गुलशन इश्क, ठीक है। और इसके अलावा कौन से इसमें जो अन्य पात्रों की कथा चलती है वो है ताराचंद और प्रेमा, है ना। और इसमें कहाँ पर चौपाई के बाद कितनी चौपाइयों के बाद जो है दोहा देने की परंपरा है, तो यह है पाँच। और पांच चौपाई के बाद दोहा देने की अन्य जो रचनाएं हैं देने की परंपरा में जो अन्य रचनाएं रखी जाती हैं, देखिए वो कौन कौन सी हैं वो मैंने आपको बता दी। इसमें मृगावती, इंद्रावती और सत्यवती कथा। तो ये थी पूरी की पूरी जानकारी मधुमालती के बारे में। अब हम देख लेते हैं देखिए जो चित्रावली है, तो चित्रावली 1613 में लिखी गई थी और इस प्रेमाख्यानक काव्य के जो रचनाकार हैं देखिए वो कौन है, गाजीपुर के निवासी उस्मान, ठीक है। तो इनको क्रम वाइज ही रखना रखने को कहा जाता है और ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है परीक्षा में कि इनको रचनाकाल के आधार पर रखा रखो, इनके क्रमानुसार रखो, या फिर इस तरीके से प्रश्न बनता है कि इनके नायक और नायिकाएं कौन हैं, उनको मिलान के लिए पूछा जाता है, ठीक है। या फिर इनमें जो प्रधान तत्व किस चीज़ का है वो भी पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए प्रेमाख्यानक के जो रचनाकार हैं वो हैं गाजीपुर के निवासी उस्मान। रचना वर्ष की अगर हम बात करें तो ये 1613 है और कल्पना प्रधान प्रेमाख्यान काव्य है। तो कल्पना प्रधान का मतलब है देखिए कि पूरा का पूरा या किस पर आधारित है, कल्पना पर आधारित है, ठीक है। इसमें आप देखेंगे कि अजगर को ही एक आदमी को खा जाता है और जो आपकी इससे पहले हमने मधुमालती पढ़ी तो वहाँ पर जो नायिका है उसके पक्षी बनने की कल्पना की गई है। तो कल्पना से ओतप्रोत ये काव्य भी माना जाता है। अधिकतर इसमें क्या है, कल्पना ही कल्पना दिखाई गई है और ये बात स्वयं जो उस्मान है उन्होंने ये एक्सेप्ट भी इसको किया हुआ है, ठीक है।
आगे कहते हैं कि इसमें विस्मयात्मक लोक तत्वों की भरमार है। मतलब विस्मयात्मक लोक तत्व मतलब जो अचंभित करने वाले जो तत्व हैं उनकी इसमें क्या है, भरमार है, और इसी के चलते इसको क्या कहा जाता है, कल्पना प्रधान प्रेमाख्यान कहा जाता है। एक तरीके से कहा जाए तो मनोरंजन परक ही ये कृति मानी जा सकती है। इसके नायक की अगर बात करें तो नेपाल के राजा धरणीधर पंवार के पुत्र सुजान कुमार इसके क्या हैं, नायक है, जबकि इसकी जो नायिका है देखिए ये रूपनगर की राजकुमारी चित्रावली है। तो यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना इस तरीके से भी कई बार पूछते हैं कि किस प्रेमाख्यानक काव्य का जो नायक है वो नेपाल के राजा का पुत्र है। तो यह आपका देखिए चित्रावली है ना। तो चित्रावली प्रेमाख्यानक का जो नायक है वो कौन है, नेपाल के राजा का पुत्र। और जो नायिका है उनको याद करने की तो इसमें एक तरीके से ज़रूरत ही नहीं पड़ती, क्योंकि अधिकतर रचनाओं के नाम क्या हैं, नायिकाओं के आधार पर ही पड़े हैं। ठीक है, तो यहाँ पर यह एक चीज़ याद रखना है कि जो चित्रावली है वो कहाँ की राजकुमारी है, रूपनगर की राजकुमारी है। देखिए चित्रावली की रचना में उस्मान ने जायसी का ही अनुकरण किया है ऐसा जान पड़ता है। तो कहते हैं कि जो चित्रावली है उस्मान की रचना, उसमें उन्होंने क्या किया है, जायसी का ही पूरा का पूरा अनुकरण किया है और जायसी की ही भांति उस्मान ने भी सात चौपाइयों का क्रम रखा है। तो ठीक जैसे जायसी ने, ये मैंने पहले भी कहा आपको कि जायसी क्या करते थे, सात चौपाइयों का, सात चौपाइयों के बाद क्या करते थे, दोहा रखते थे, और यही वृत्ति किसने अपनाई, उस्मान ने भी अपनाई है। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि कई बार तो कुछ एक चीज़ें ऐसी भी हैं जहाँ पर पूरा के पूरे वाक्य एक तरीके से जान पड़ते हैं कि ये जायसी के ही उठाए गए हैं, है ना। तो ये थी महत्वपूर्ण चीज़ें चित्रावली के बारे में कि क्या क्या चीज़ें हैं। नेक्स्ट है देखिए ज्ञानदीप। तो ये किसकी रचना है, यह है शेख नबी की, और 1619 में इसको लिखा गया था। अगर हम इसके नायक की बात करें तो इसके जो नायक हैं देखिए राजा ज्ञानदीप, और नायिका क्या है, रानी देवजानी। तो ज्ञानदीप जो रचना है देखिए ये एक तरीके से अपवाद है। किस चीज़ की, जब हम विशेषताओं के बारे में पढ़ रहे थे, जो आपका सूफी काव्य है उसमें अधिकतर हम देखते हैं कि नायिका के आधार पर ही नामकरण होते हैं रचनाओं के, लेकिन यहाँ पर ज्ञानदीप जो राजा है देखिए उसके नाम के आधार पर इसका शीर्षक रखा गया है। तो यहाँ की जो नायिका है देखिए इस रचना की वो है रानी देवजानी। अधिकतर जानकारी इस प्रेमाख्यानक काव्य के बारे में उपलब्ध नहीं है। आचार्य शुक्ल क्या मानते हैं इसके बारे में, वो कहते हैं कि शेख नबी से ही प्रेमगाथा परंपरा समाप्त समझनी चाहिए। तो ये कहते हैं कि जो शेख नबी हैं वहाँ से हमें क्या समझ लेना चाहिए कि एक तरीके से जो प्रेम गाथा परंपरा है या सूफी काव्य धारा जो है वो एक तरीके से समाप्त है। क्यों? क्योंकि 1619 के आसपास इसको रचा गया है, तो 1643 के आसपास जो आपका भक्ति काल है एक तरीके से समाप्त हो जाता है और प्रेमाश्री जो शाखा है उसका भी समापन इसीलिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी मानते हैं कि यहीं तक समझना चाहिए। लेकिन आगे वो कहते हैं कि एकदम से कोई भी काल जो है वो समाप्त नहीं होता है, इसलिए जो अन्य भी रचनाएं हैं उनको उन्होंने बाद में इसमें समाहित किया है। तो कौन कौन सी हैं आइए वो देख लेते हैं। देखिए अन्य जो सूफी काव्यकृतियां हैं वो हैं हंस जवाहिर, ये 1731 में लिखी गई थी कासिम शाह के द्वारा, जबकि इंद्रावती नूर मोहम्मद के द्वारा लिखी गई है। ठीक है, तो ये 1744 में, और अनुराग बांसुरी भी नूर मोहम्मद की है, ये 1764 में लिखी गई थी। ठीक है, तो ये जो भी दो तीन रचनाएं हैं देखिए ये एक तरीके से क्या है आपकी जो रीतिकालीन जो समय है उसके अंतर्गत आती हैं, लेकिन फिर भी इनमें सूफी काव्य की प्रधानता है या सूफी तत्वों की जो प्रधानता है, इसलिए इनको कहाँ पर रखा गया है, सूफी काव्य के अंतर्गत माना जाता है। तो इनमें जो सबसे प्रमुख हैं देखिए वो हैं आपके नूर मोहम्मद। लेकिन उससे पहले हंस जवाहिर की अगर बात करें देखिए तो इसमें राजा हंस है और नायिका क्या है इसमें जवाहिर, तो इन दोनों की कथा इसमें कही गई है, है ना। आगे है देखिए नूर मोहम्मद का जो शुक्ल क्या मानते हैं नूर मोहम्मद के बारे में, वो कहते हैं कि नूर मोहम्मद फारसी के अच्छे आलिम थे और इनका हिंदी काव्य का भी ज्ञान और सब सूफियों से अधिक था। तो ये वाला कथन परीक्षा में पूछा गया था। तो यहाँ से अन्य जो कवि हैं सूफी कवि, उनमें नूर मोहम्मद का नाम प्रमुखता से याद रखना है आपने, इनसे प्रश्न बनने की संभावना रहती है। ठीक है, तो शुक्ल ये मानते हैं कि जो फारसी के सबसे अच्छे आलिम थे ये, और इनकी हिंदी काव्य भाषा का भी ज्ञान सूफी कवियों से अधिक था। इसके अलावा रौज़तुल हकायक इनका फारसी में रचा ग्रंथ है। तो देखिए दो ग्रंथ इनके पहले हमने पढ़ लिए, कौन कौन से, नूर मोहम्मद का इंद्रावती और अनुराग बांसुरी। उनके अलावा रौज़तुल हकायक और ये क्या माना जाता है, इनका फारसी में रचा ग्रंथ है, जबकि इंद्रावती को सूफी पद्धति का अंतिम ग्रंथ मानना चाहिए। तो और अंत में ये क्या मानते हैं कि जो सूफी कृति का अंतिम ग्रंथ कौन सा मानते हैं, ये है इंद्रावती। ठीक है ना, आखिरी ग्रंथ इसको माना जाता है। तो ये थी कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें, कुछ जो जो भी महत्वपूर्ण सूफी प्रेमाख्यानक काव्यकृतियाँ हैं, इनसे प्रश्न पूछे जाने की संभावना रहती है। कई बार इनको क्रमानुसार पूछा जाता है, कई बार इनके नायक नायिकाओं के बारे में पूछा जा सकता है, तो आपको वो सारी चीज़ें मालूम होनी चाहिए। ये हमारा सेकंड यूनिट है, इसमें जो सूफी काव्य के अंतर्गत महत्वपूर्ण चीज़ें रह गई थी वही मैंने आज इसमें समाहित की है। इसके बाद हम रीतिकाल से शुरुआत करने जा रहे हैं। अगर आप UGC net JRF की तैयारियां कर रहे हैं तो आप Hindi sahitya warta चैनल के साथ जुड़िए। हमारा कंप्लीट जो सीरीज़ है इसको हम कंटिन्यू रखने जा रहे हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।